Hello guys, welcome back to my channel Smartiee Zone. So guys, इस वीडियो में हम बात करेंगे SSC JE 2021 की जो एग्ज़ाम हुई है उसके बारे में, ठीक है। अभी जो 21 में एग्ज़ाम लिया गया है इसके बारे में यहाँ पर हम बात करेंगे। टीयर वन के जो रिजल्ट है वो कब तक आएगी, पेपर वन और टीयर वन इसको आप बोल सकते हो। और हम बात करेंगे जो आपका पेपर टू होता है यानी कि टीयर टू जो होता है वो यहाँ पर कब तक कंडक्ट कराया जाएगा, इसके बारे में बात करेंगे। एंड गाइज मिनिमम यहाँ पर कितना मार्क्स चाहिए इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए, इसके बारे में यहाँ पर बात करेंगे। तो इस वीडियो को लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर की ओर से करना। तो सबसे पहले यहाँ पर हम रिजल्ट की बात करते हैं कि रिजल्ट आपका कब तक यहाँ पर डिक्लेयर होगा। तो गाइज जो आपका प्रीवियस ईयर का रिकॉर्ड है अगर उसको हम देखेंगे तो तीन मंथ के अंदर आपका यहाँ पर रिजल्ट डिक्लेयर हो जाता है, ठीक है, तीन मंथ का अंदर, ठीक है। हम प्रीवियस ईयर की अगर रिकॉर्ड देखें तो दिसंबर में आपका एग्जाम हुआ था और फर्स्ट मार्च को आपका यहाँ पर रिजल्ट को डिक्लेयर कर दिया गया था। अभी आपका मार्च में ही एग्ज़ाम हुआ है, ठीक है, मार्च में एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ है। तो आपका जो रिज़ल्ट है, हम बात करेंगे तीन मंथ में कब तक आएगा, तो अब अभी देखो अप्रैल जा चुका है, मई यहाँ पर जा रहा है, तो आपका जून में यहाँ पर रिज़ल्ट आएगा, ठीक है। जून में कब तक आएगा, तो जून में आपका यहाँ पर पंद्रह जून से पहले आपका रिज़ल्ट डिक्लेयर हो जाएगा, ठीक है। इस डेट पे आपका यहाँ पर रिज़ल्ट डिक्लेयर हो जाएगा। इससे पहले इसके यहाँ पर फाइनल आंसर की भी रिलीज़ करा जाएगा, तो फाइनल आंसर की भी आएगा और आपका यहाँ पर रिजल्ट भी आएगा, दोनों आएगा, ठीक है। पंद्रह जून तक आपका यहाँ पर टीयर वन का रिजल्ट कंफर्म डिक्लेयर हो जाएगा। और आपकी पेपर टू कब तक होगी, तो पेपर टू आपके यहाँ पर इसके बीस दिन बाद हो जाता है, ठीक है, यानी कि जुलाई में आपके यहाँ पर पेपर टू हो जाएगी। अगर यहाँ पर एग्ज़ाम सारे स्टार्ट हो गए होना तो, ठीक है, जो कोविड का सिचुएशन है उस टाइम तक अगर ठीक हो गया, अगर एग्ज़ाम सारे होते रहेंगे तो आपका एसएससी का भी एग्ज़ाम यहाँ पर हो जाएगा। यानी कि आपका जो सी एच एस एल का एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड हुआ है, सी जी एल का एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड हुआ है, अगर सारे यहाँ पर एक बार फिर से स्टार्ट हो गए एग्ज़ाम तो आपका जो SSC JE है उसका भी पेपर टू का जो एग्ज़ाम है वो टाइमली यहाँ पर कंडक्ट हो जाएगा, अगर यहाँ पर कोविड का सिचुएशन सही रहा तो। नहीं तो ये पोस्टपोन्ड भी हो सकता है। तो अभी हम देखें तो पेपर टू के लिए आपके पास अच्छे खासे टाइम है, ठीक है। इस अच्छे खासे टाइम को अभी यूटिलाइज़ करना है आपको और ज़्यादा से ज़्यादा आपको यहाँ पर प्रीवियस ईयर का पेपर सॉल्व करना है। देखो प्रीवियस ईयर का पेपर सॉल्व करने से क्या होता है कि हमें एग्जाम पैटर्न समझ में आ जाता है कि किस टाइप का क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाता है SSC JE में। तो इसके लिए आपको यहाँ पर लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहाँ पर प्रीवियस ईयर का पेपर है, ठीक है। ब्रांच वाइज आपको प्रीवियस ईयर का पेपर मिल जाएगा। तो नीचे मैंने इसका लिंक दिया है, उस पर जाकर आप ब्रांच वाइज पेपर ले सकते हो। मेरे ऐप पर आपको ये पेपर मिल जाएगा, ठीक है। तो नीचे उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं यहाँ पर कि टीयर वन यानी कि पेपर वन की जो कट ऑफ है वो यहाँ पर कितनी रह सकती है। एक मिनिमम मार्क्स की यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि अगर इतना मार्क्स है तो आप पेपर टू की तैयारी में लगे रहो, ठीक है, उसके बारे में बात कर लेते हैं।
और बहुत सारे लोगों का कमेंट आ रहा था कि सर एक बार फिर से बताओ कि कितना यहाँ पर एग्जैक्ट स्कोर चाहिए, हम तैयारी शुरू करें या नहीं, तैयारी कर रहे हैं तो क्या कंटिन्यू करें या नहीं, तो उसके बारे में हम अभी बात कर लेते हैं। अगर आपको डीप में कट ऑफ का एनालिसिस देखना है तो आप मेरे पहले वीडियो को देख सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले इसके यहाँ पर कट ऑफ की बात करते हैं। तो यहाँ पर एम ई की बात करते हैं, ठीक है, एम ई और डबल ई की बात करते हैं, यानी कि इलेक्ट्रिकल ब्रांच और मैकेनिकल ब्रांच की हम बात करते हैं। दोनों की जो कट ऑफ है वो यहाँ पर सेम जाती है, ठीक है। तो यू आर की हम बात करें पहले, तो यू आर की जो आपकी यहाँ पर कट ऑफ है वो इस बार एक सौ पचास से लेकर एक सौ छप्पन के बीच रहने वाला है। देखो इस बार की कट ऑफ यहाँ पर कम मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आपको पता है कि इस बार जो पेपर हुआ है वो मॉडरेट लेवल का यहाँ पर लिया गया है। अगर हम बात करें ओबीसी की, तो ओबीसी की जो यहाँ पर कट ऑफ है वो 142 से लेकर 148 के बीच यहाँ पर रहने वाला है। देखो ये सारे जो कट ऑफ मैं बता रहा हूँ आपके मार्क्स को एनालाइज करके बता रहा हूँ, जो आप लोगों ने यहाँ पर मार्क्स यहाँ पर कमेंट करा था उसके बेसिस पे ही बता रहा हूँ। बहुत सारे लोग यहाँ पर आंसर के आने के बाद कमेंट किए कि सर मेरा इतना स्कोर आ रहा है, क्या मेरा सिलेक्शन होगा, तो उन सारे चीज़ को एनालाइज करके यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ कि कितना आपका यहाँ पर कट ऑफ जा सकता है। नाउ अगर हम बात करें एससी कैंडिडेट की कि आपके यहाँ पर क्या कट ऑफ रहेगी, तो इसकी जो कट ऑफ है 128 से लेकर 134 के बीच रहेगी, ठीक है। अगर इसके आसपास स्कोर है तो आप पेपर टू की तैयारी में लगे रहो, आपका यहाँ पर कंफर्म टीयर वन यानी कि पेपर वन क्वालिफाई होगा। आगे हम बात करें एसटी के बारे में, तो एसटी के यहाँ पर जो कट ऑफ है 126 से लेकर 132 के बीच में यहाँ पर रहने वाला है, यही आपका रेंज रहेगा। वहीं अगर ईडब्ल्यूएस की बात कर ले कि ईडब्ल्यूएस की क्या यहाँ पर कट ऑफ रहेगी, तो 144 से लेकर एक सौ छप्पन के बीच आपका यहाँ पर ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ रहने वाला है, ठीक है। ये यहाँ पर सेफ स्कोर है। अगर हम बात करें यहाँ पर जो आपका सीई है यानी कि सिविल ब्रांच, ठीक है, इसकी जो कट ऑफ है वो क्या रहेगी। देखो सिविल ब्रांच की जो कट ऑफ है वो बाकी सारे ब्रांच से कम रहती है, यानी कि मैकेनिकल हो गया आपका, डबल ए हो गया, दोनों का सेम कट ऑफ रहता है, तो इससे आपका यहाँ पर सीई का यानी कि सिविल इंजीनियरिंग का कम रहता है। यूआर की बात कर लें, यूआर की जो कट ऑफ रहेगा 107 से लेकर 114 के बीच आपका यहाँ पर कट ऑफ रहेगा। ओबीसी की बात करें 102 से लेकर 108 के बीच आपका यहाँ पर कट ऑफ रहेगा। एससी की हम बात करें 90 से लेकर छियानवे के बीच आपका यहाँ पर कट ऑफ जाएगा, ठीक है। एसटी की बात कर लें यहाँ पर 94 से लेकर 100 के बीच आपका यहाँ पर कट ऑफ रहेगा। और ईडब्ल्यूएस की हम बात करें तो ईडब्ल्यूएस की जो कट ऑफ है यहाँ पर 98 से लेकर 104 आपका यहाँ पर कट ऑफ का रेंज रहेगा, ठीक है। अगर इतने मार्क्स आपके आ रहे हैं तो बिल्कुल पेपर टू की तैयारी में आप लगे रहो और अपनी तैयारी को और बेहतर कर सकते हो आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करके। तो नीचे उसका लिंक मैं दे चुका हूँ, आप जाकर प्रीवियस ईयर का पेपर ले लो ताकि आपको यहाँ पर ये पता चल सके कि पेपर टू का जो यहाँ पर एग्ज़ाम पैटर्न होता है, वो किसके ऊपर बेस्ड होता है, कैसे यहाँ पर क्वेश्चन रहते हैं, क्या लेवल ऑफ एग्जाम रहता है, ये सब कुछ आपको आइडिया वहाँ से लग जाएगा। सो गाइस, ये है जानकारी SSC JE के रिगार्डिंग। जैसे ही यहाँ पर कोई नोटिस आता है जेई के रिगार्डिंग, चाहे आपका यहाँ पर रिजल्ट डेट हो गया या रिजल्ट आएगा, तो मैं सबसे पहले आपको इन्फॉर्म करूँगा। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, इस वीडियो को लाइक कर देना और Smartiee Zone ऐप को डाउनलोड कर लेना किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करने के लिए, ठीक है। तो मिलते हैं गाइज अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care guys.